दिल्ली में एक लड़की रहती थी जिसका नाम सोनिया था। वो बड़े ही शो ऑफ स्वभाव की थी। अपनी चीज़ों का दिखावा करना उसे बहुत अच्छा लगता था। वो हमेशा ही दूसरों को अपनी चीज़ों का दिखावा करती रहती थी। ज़्यादातर उसके कपड़े जो काफ़ी महंगे और काफ़ी मॉडर्न हुआ करते थे। एक दिन सोनिया अपनी सहेली से मिलने जा रही थी, तभी उसकी माँ उसे रोकती है और उससे बोलती है, अरे बेटा कहाँ जा रही है ऐसे नए नए कपड़े पहन के? माँ, मैं तो अपने दोस्त से मिलने जा रही हूँ, कुछ काम था क्या आप जो रोक रही हो मुझे? नहीं बेटी, मैं तो बस इसलिए पूछ रही थी कि मुझे थोड़े बाहर जाना था काम से, कुछ सामान लाने, तू मुझे ले चलती तो अच्छा होता। सामान लेने? वो भी मैं, वो भी आपके साथ? आपको क्या लगता है मैं आप जैसों के साथ सामान लेने जाऊंगी? अरे बेटा, पर ये तो छोटा सा ही तो काम है, इसमें मुझ जैसे और तुम जैसे का क्या मतलब है? छोटा सा काम है, तेरा क्या बिगड़ जाएगा करने में? मुझसे नहीं होते ये घर के काम, अगर आपको करना है ना तो आप खुद करो, और नहीं होते हैं तो मत करो, लेकिन मुझसे मत बोला करो। ठीक है बेटा, तू जा, मैं भी जाती हूँ काम से। हाँ मैं जा रही हूँ अपनी दोस्त के पास, मुझे नए कपड़े जो दिखाने हैं उसको, और उसको जलाना भी तो है। ऐसा बोल के सोनिया वहाँ से चली जाती है और सोनिया की माँ भी घर के काम में लग जाती है। अब सोनिया अपनी दोस्त से मिलने मिलती है और वहीं अपनी ड्रेस का शो ऑफ करना शुरू कर देती है। और यार कैसी है तू? वैसे बेकार ही होगी, तेरे कपड़ों से तो दिख ही रहा है कि कैसी है तू, कितनी सड़ू हो गई है जो ऐसे सड़े हुए सलवार कमीज पहन के घूमती रहती है। अरे उसमें सड़ू क्या, मुझे जैसे कपड़े पसंद है मैं वैसे पहनूंगी। मैंने कभी क्या तेरे कपड़ों के बारे में कुछ बोला है जो तू हमेशा मेरे कपड़ों के बारे में कुछ भी बोलती रहती है? तेरे कपड़ों पर तो कमेंट होंगे ही, तू ऐसे घटिया कपड़े जो पहनती है, पर मेरे कपड़ों पे कमेंट, और वो भी तू करेगी। जा जाके पहले अपनी शक्ल धोकर आ, फिर उसके बाद मुझसे बड़ी बड़ी बातें करना। अरे अभी मैं एक फंक्शन में जा रही थी, क्या तू भी चलेगी मेरे साथ? बहुत मजा आएगा, अच्छा अच्छा खाना भी मिलेगा, चल चलते हैं अपन दोनों। अरे यार क्या है, तू खाने के लिए मरती रहती है, मैं तो घर पर ही बोर हो जाती हूँ इसलिए चली आई तुझसे मिलने, तेरी तरह खाने पीने के लिए नहीं मरती रहती मैं। क्या है यार, तुझे हमेशा मुझे ऐसी ही बात करती रहती है, आजकल बहुत घमंडी हो गई है तू। अब चलना है तो चल, वरना मैं जा रही हूँ। और वहाँ चलेगी ना तो अपने ड्रेस का शो ऑफ बहुत सारे लोगों के सामने कर पाएगी। फिर सोनिया और उसकी दोस्त दोनों ही एक फंक्शन में चली जाती हैं। वहाँ बहुत सारे लोग होते हैं। वहीं सोनिया को एक पुराना दोस्त भी मिलता है जिसका नाम अभी होता है। सोनिया को देख के वो उसे पहचान गया और उसके पास आके बोलता है, अरे सोनिया, तुम अभी भी वैसी हो जैसे कॉलेज में थी, बिल्कुल नहीं बदली तुम, और बताओ कैसी हो? अरे अभी मैं तो ठीक हूँ, तुम कैसे हो? और तुम भी कहाँ बदले हो, बिल्कुल पहले जैसे ही तो हो।
और यहाँ कैसे आ गई तुम इस फ़ंक्शन में? मैं जानता हूँ तुम्हें कि तुम ऐसा जगह घूमना पसंद नहीं करती हो। तुम्हें तो नए नए कपड़े पहनना और अच्छी अच्छी जगह घूमना पसंद है। अरे हाँ यार, वो तो मैं यहाँ अपनी एक दोस्त के साथ आई थी, पता नहीं वो कहाँ चली गई। तुम बताओ आजकल कहाँ हो और क्या कर रहे हो? मेरा बिजनेस शुरू किया है मैंने और यहीं रहता हूँ अब तो। और अब तो तुमसे मिलना ही होता ही रहेगा कहीं ना कहीं, जब भी मौका मिलेगा तब मिलूंगा तुमसे। क्यों, मुझे क्यों मिलना है तुम्हें? अभी तो मिल ही लिया, अब इससे ज़्यादा मिलके क्या करोगे? अरे मुझे तुम्हें एक बात कहनी थी जो मैं तुमसे कॉलेज से कहना चाहता था। अच्छा बोलो, क्या बोलना है, और फिर चलते हैं यहाँ से, मैं बोर हो रही हूँ। अरे मुझे बस ये बोलना था कि मैं तुम्हें बहुत पसंद करता हूँ कॉलेज से ही, और अभी भी उतना ही पसंद करता हूँ। क्या तुम मेरी गर्लफ्रेंड बनोगी? वैसे पसंद तो तुम्हें मैं भी करती थी, तुम इतने अच्छे लड़के जो हो, क्यों ना करो तुम्हें पसंद भला, इसलिए हाँ मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड बनने के लिए रेडी हूँ। अब सोनिया और अभी दोनों बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड बन जाते हैं, लेकिन सोनिया अभी भी वैसी ही थी। उसे ज़्यादा महंगे कपड़े पहनना पसंद था, फिर कपड़ों का शो ऑफ करना पसंद था। ऐसे ही एक दिन दोनों बाहर घूमने जा रहे थे कि तभी उन्हें एक दोस्त मिलता है अभी का। वो देख के अभी को कहता है, अरे अभी काफ़ी दिनों से मिला नहीं, कहाँ है आजकल और कैसा है, और ये तेरे साथ कौन है? अरे ये मेरी गर्लफ्रेंड है सोनिया, हम लोग फ्यूचर में शादी भी करना चाहते हैं। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। और सुन, तेरी ये गर्लफ्रेंड भी काफ़ी अच्छे कपड़े पहनती है। हाँ हाँ, मेरा ये ड्रेस पाँच हज़ार का है, और अच्छा क्यों नहीं होगा, कभी देखा है इस तरह का ड्रेस तुमने? हाँ हाँ देखे हैं, बहुत देखे हैं ऐसे ही ड्रेस, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। ऐसे ड्रेस तो मार्केट में काफ़ी सारे होते हैं, पर ये तो काफ़ी छोटा भी है, तो ऐसे ड्रेस का क्या फ़ायदा? फ़ायदा? आजकल के फैशन के बारे में कुछ जानते भी हो तुम्हें क्या होता है, या बस ऐसे ही कुछ भी बोलते रहते हो? मेरी कंपनी ऐसे ही कपड़े को डिज़ाइन करती है और मैं खुद भी फैशन डिज़ाइनर हूँ, तो मुझे तो पता ही होगा ना कि इन सब ड्रेस के बारे में। अच्छा तो आप फैशन डिज़ाइनर हो, बहुत अच्छी बात है आपकी ये तो। अब आप भी मेरे लिए एक ड्रेस डिज़ाइन कर दो। ये जो तुमने ड्रेस पहनी है ये मेरी कंपनी ने ही डिज़ाइन की हुई है और इसको तो खास करके मैंने ही डिज़ाइन किया था, जो अभी मुझसे ले गया किसी को गिफ्ट करने के लिए। अगर मुझे पता होता कि ये तुम्हारे लिए बनवा रहा है तो मैं कभी बना के नहीं देता, क्योंकि तुम बहुत शो ऑफ करती हो। अरे यार क्या हुआ तुझे, इतना भड़क क्यों रहा है? ठीक है ना, अब हो गया सो हो गया, जाने दे ये सब। तू बता अपना प्रोजेक्ट क्या क्या हुआ जो तेरी कंपनी मुझे देने वाली थी? कौन सा प्रोजेक्ट, कैसा प्रोजेक्ट? तुम लोग मुझे ही घमंड दिखाओ और मैं तुम्हारे साथ प्रोजेक्ट करूं। तुम्हारे सारी डील अब से ख़त्म मेरे साथ, ना कोई प्रोजेक्ट ना कोई डील। अरे यार पर ऐसा क्या हुआ है जो छोटी छोटी बात में इतना चिढ़ रहा है? अब बोल दिया सो बोल दिया, उसमें हमें बीच में लाने की क्या ज़रूरत है?
अभी के दोस्त ने उसकी एक ना सुनी और वो वहां से गुस्से में चला गया। फिर ऐसे ही कुछ दिनों गुजर फिर ऐसे ही कुछ दिन गुजरने के बाद अभी के परिवार के एक पहचान वाले अभी से मिलने उसके घर आते हैं। तभी सोनिया अपना शो ऑफ करना शुरू कर देती है।
अरे अभी बेटा कैसे हो, और तुम्हारे मम्मी पापा कहाँ गए? अंकल वो तो बाहर गए हैं, पर आप वो भी इतने टाइम कुछ इम्पोर्टेंट काम था क्या आपको? हाँ बेटा, वो ज़मीन के पेपर हैं जो तुम्हारे पापा ने मेरी हेल्प से ली थी, इसलिए संभाल के गाड़ी में रखी थी, अभी लाता हूँ मैं। और ये कौन है इतनी प्यारी बच्ची, इतने अच्छे कपड़े में एकदम गुड़िया जैसी लग रही है।
देखो अंकल, एक तो आप इतने बुढ़े हो, इसलिए आपको जब किसी के कपड़ों के बारे में पता ना हो तो कुछ कमेंट नहीं करना चाहिए। और वैसे कपड़े तो अच्छे ही हैं, आपको क्या पता इस बारे में।
पर बेटा मैं तो तुम्हारी तारीफ ही कर रहा हूँ और तुम मेरी बेइज्जती कर रही हो।
बेइज्जती और आपकी बेइज्जती उसकी होती है जिसकी कोई इज्जत हो, और आप एक वकील हो तो वकील का काम करो, ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है आपको, समझे?
अच्छा तो ठीक है, अब बेटा मैं वकील का ही काम करता हूँ और अभी और उसके परिवार की जो सारी इम्पोर्टेंट फाइल है उनको देखो अब मैं कैसे यूज़ करूँगा, तभी तुम्हारी अकड़ कम होगी।
ऐसा बोल के वो अंकल वहाँ से चले जाते हैं। सोनिया घबरा के अभी से बोलती है, अभी सॉरी, मुझे माफ़ कर दो, पर वो अंकल को तुम अपने तरीके से समझा दो कि अब मैं ऐसी बदतमीज़ी कभी नहीं करूँगी। मेरी वजह से तुम्हारे कितना नुकसान होता जा रहा है। पहले वो डील चली गई और अब ये, I am so sorry.
कोई बात नहीं, ये तो बस मेरा प्लान था ताकि तुम अपना शो ऑफ और घमंड थोड़ा कम कर दो। वो डील मेरे पास ही है और फाइल भी पापा के लॉकर में ही है।
अच्छी बात है और ठीक है, अब से मैं कभी भी किसी भी चीज़ के बारे में शो ऑफ नहीं करूँगी और ना ही किसी को अपना घमंड दिखाऊंगी। उसके बाद सोनिया अपना शो ऑफ करना छोड़ देती है।